Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Hi everyone, welcome back to my channel. तो मैं अभी हूँ vadodara के लेक जोन में, जो कि हरणी रोड पे आया हुआ है। और एक ये जो है एम्यूज़मेंट पार्क है, जहाँ पे बच्चों के लिए राइड्स है, फूड कोर्ट है। फिर आप देख सकते हो मेरे पीछे इतना मस्त लेक है हरणी का, और यहाँ पे बोट राइड भी होती है। तो चलिए, और अभी ये है कि अभी एक exhibition चल रहा है, तो बहुत सारे स्टॉल्स भी यहाँ पे है। तो चलिए जाके एक्सप्लोर करते हैं। चलिए, ये जैसे पीछे आप देख रहे हो कि ये यहाँ की एंट्री है। तो यहाँ की एंट्री की जो टिकट है वो 10 रुपीज़ है पर पर्सन। और यहाँ से ही ये आप मेरे पीछे देख रहे हो, और ये है मेरी फ्रेंड रीना। ये देखिए, यहाँ से ही exhibition स्टार्ट हो रहा है। ये इस साइड जो है exhibition है, इस साइड ये छोटी सी एक बस है जो बच्चों को राइड करवाती है। boating के लिए टिकट्स आ गई है। boating के लिए ये कार्ड लेना पड़ता है, 59 रुपीज़ की टिकट है। तो अभी टिकट विंडो पे जाना पड़ेगा और वहाँ से ही आपको टिकट देंगे।
ये जो टिकट विंडो आप देख रहे हो वो boating की टिकट विंडो है। यहाँ पे दो टाइप की boating होती है, एक पैडल boating और एक स्पीड बोट से। अगर आपको पैडल boating करनी है तो पर पर्सन 59 रुपीज़ है और अगर आपको स्पीड बोट से boating करनी है तो पर पर्सन 140 रुपीज़ है। और अगर आप ग्रुप में आए हो तो उसमें भी डिस्काउंट मिल जाता है, तो रेट्स कम हो जाते हैं। तो ये देखिए कितनी प्यारी प्यारी बतख है। जब भी आप लेक जोन में आने का प्लान बनाएं तो 5-6 बजे के बाद ही बनाएं, because उससे पहले बहुत धूप रहती है, तो आप boating भी नहीं कर पाओगे। तो ये देखिए, ये अभी exhibition स्टार्ट हो गया। 40 जितने स्टॉल थे, सैटरडे संडे दो दिन के लिए वहाँ पे exhibition था। और सबसे ज़्यादा जो स्टॉल थे वो कपड़ों के और ज्वेलरी के थे, और थोड़ी बहुत अलग यूनिक चीज़ें भी वहाँ पे थी। जैसे ये देखिए, ये जो स्टॉल था उसमें सब कुछ होममेड था। मैंने यहाँ से घर के लिए फिनाइल लिया, लिक्विड लिया और 2 साबुन लिए, जिसमें एक पाइनएप्पल फ्लेवर था और एक रोज़ फ्लेवर था।
तो ये ज्वेलरी में बहुत अच्छी अच्छी डिज़ाइन थी, तो मैंने उसमें से एक सेट लिया। एक मोती का बहुत डेलिकेट और बढ़िया सेट था जो 250 का ही था, तो मैंने वो लिया। और इयररिंग्स में भी बहुत अच्छी अच्छी डिज़ाइन थी, मैंने 4 जितनी इयररिंग्स ली जो 10 रुपीज़ से स्टार्ट हो रही थी, लेकिन मैंने तो थोड़ी हैवी ड्रेस के लिए ली थी। फिर रीना ने भी एक बहुत अच्छा ब्रेसलेट लिया जो हाथ का डायमंड का डेलिकेट ब्रेसलेट था। और रीना और मैं बहुत टाइम के बाद मिले, बहुत टाइम it means के 10-15 दिन हो गए होंगे। ऐसा होता है कि हम एवरीडे मिलते हैं और इतना गैप हो जाए तो हमको तो ऐसा लगता है कि यार बहुत टाइम हो गया, बहुत बातें होती है हमारी। ये एक छोटा सा गेम जोन है, आइनॉक्स वगैरह जितना बड़ा गेम जोन नहीं है, लेकिन थोड़ी बहुत अच्छी अच्छी गेम्स है कि बच्चे आराम से वहाँ पे खेल सकते हैं। ये जो फूड कोर्ट और उसके ऊपर जो है ना मल्टीपर्पज़ हॉल है, तो यहाँ पे शादी, एंगेजमेंट, कुछ भी फंक्शन करना है तो एसी हॉल वो देते हैं लेक जोन वाले। फूड में अभी आपको यहाँ पे बहुत ऑप्शन नहीं मिलेगा because बहुत सारी जो फूड की शॉप है वो अभी बंद है और ऐसा बोल रहे हैं कि 1-1.5 महीने में ये सब कुछ अभी रीओपन हो जाएगा। लेक जोन में every Saturday Sunday live performance होती रहती है और म्यूज़िक तो चलता ही रहता है। तो ये अभी हो रहा है लाइव कॉमेडी शो, तो जिसको भी परफॉर्मेंस करना है वो ऊपर जाके परफॉर्म भी कर सकता है या फिर जो स्टैंड अप रहता है वो परफॉर्म करता है।
तो फाइनली आज रीना के साथ भी मैंने बहुत क्वालिटी टाइम स्पेंड किया। हम दोनों बहुत टाइम से मिले भी नहीं थे और बहुत बातें भी बहुत ज़्यादा की। तो अभी नाइट व्यू मैं आपको बताती हूँ लेक व्यू का कि कैसा लग रहा है। लेक व्यू नाइट में बहुत अच्छा लगेगा। और अभी धीरे धीरे क्राउड भी बढ़ रहा है because आज संडे भी है तो क्राउड भी बढ़ रहा है। तो चलिए मैं नाइट व्यू आपको बताती हूँ। लेक व्यू का कितना अच्छा आ रहा है, बहुत अच्छा आ रहा है। देखिए बीच में जो फाउंटेन्स है, ये मैं बताती हूँ आपको।
तो चलिए व्लॉग को मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। I hope आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और अगर नए हो आप चैनल पे तो सब्सक्राइब कर देना और कमेंट्स करके बताइएगा कि कैसा बना है व्लॉग। और अगर आप baroda के हो तो श्योरली विज़िट करना because बहुत अच्छी प्लेस है। और अगर आप baroda के नहीं हो और कभी भी baroda आए तो भी आप श्योरली विज़िट करना। चलिए बाय, टेक केयर।